नमस्कार दोस्तों, मैं सुनिल शुक्ला। इतना तो तय है कि पैसे के दम पर यह सब अंबानी और malya बन सकते हैं, लेकिन jamnalalbajaj, घनश्याम दास बिरला, कलाम, रतन टाटा, सुधा मूर्ति, ajeempremjee आदि कतई नहीं बन सकते। इनके यहाँ कब इस तरह के फिजूल खर्ची से भरे जलसे आयोजित किए गए हैं। अधजल गगरी छलकत जाए। अगर gagree भरी नहीं है या फिर खाली है तो gagree तो छलकेगी ही और पानी जरूर बाहर आएगा। इंग्लिश में इसे emptyvesselmakesmuchnoise कहते हैं। अगर पात्र खाली है तो आवाज करेगा। यह एक मुहावरा भर नहीं है, आदमी और समाज की गलतियों को ठीक करने के लिए यह एक उपहास, मजाक और शिक्षा देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। खासकर भारतीय समाज में आदमी बड़ा हो या छोटा, अगर व्यवहार उचित नहीं है तो लोग कहेंगे। जब वक्त आएगा तो सारा का सारा हिसाब बराबर कर दिया जाएगा। याद रहे, वक्त किसी को छोड़ता नहीं है। वक्त ने कभी बर्तन नहीं मांजे, हमेशा आदमी को आईना दिखाया है और रास्ते पर लाया है। ये मुहावरा मुकेश अंबानी के लड़के अनंत अंबानी की शादी पर बिल्कुल फिट बैठता है। शादी का पहला प्री सेलिब्रेशन मार्च में, दूसरा प्री सेलिब्रेशन मई में और जुलाई में संगीत, हल्दी, मेहंदी, फिर शादी। आगे चर्चा होगी कि दंपति हनीमून के लिए कहाँ जा रहे हैं, किस होटल में रुक रहे हैं, फिर प्रेगनेंसी सेलिब्रेशन और डिलीवरी के चर्चे, आखिर में बच्चे का जन्मदिन का भव्य आयोजन और मीडिया पल पल की खबरें दे रहा हो। हजारों करोड़ के खर्चे हर कार्यक्रम में, राजनेता, नौकरशाह और पूरा सिस्टम इस शादी में ऐसे व्यस्त हो गया हो कि जैसे देश का 15 अगस्त या 26 जनवरी हो। किसी आम आदमी के बच्चों की शादी होती तो आयकर विभाग बाराती बनकर वहां पहुंचता और परिवार को नोटिस पकड़ा देता। लेकिन रामायण में तुलसीदास ने कहा है, समर्थ का नहीं दोष गुसाई। सामर्थ्यवान पर यह बात नहीं लागू होती है। यानी अनंत अंबानी बाइज्जत बरी हो गए। इस रेस में फिल्म इंडस्ट्री भी पीछे नहीं है। इस इवेंट के बाद देश के छुटभैया पूंजीपति और नेतागण भी anatambani की नकल करेंगे। पैसा जहां लगाना चाहिए वहां नहीं लगेगा। काले धन का समुचित उपयोग किया जाएगा। आंखें बंद कर ली जाएंगी। यह तो चलता है कि नाम पर सब जायज करार कर दिया जाएगा। शायद अब मुद्दे मुद्दे नहीं रहे। अब गरीबी, बेरोजगारी व शिक्षा पूंजीवाद की गलियों से गुजरेगी। चंद केक के टुकड़े फेंक दिए जाएंगे और जिम्मेदारी पूरी हो जाएगी। यह पूंजीपति अपनी जिम्मेदारी भूल जाते हैं कि हमारी वजह से लाखों लोग बर्बाद भी होंगे और हमारी हर चीज़ को देखा जा रहा है। जब मुल्क का बेरोजगार नौजवान सड़क पर रोजी रोटी के लिए रोज लड़ाई लड़ रहा हो और पचासी करोड़ लोग सरकारी इमदाद पर जिंदा हों, तो ये शादी किसी तमाशे से कम नहीं लगती। यह एक मजाक जरूर है। इतना तो तय है कि पैसे के दम पर यह सब अंबानी और malya बन सकते हैं, लेकिन jamnalalbajaj, घनश्याम दास बिरला, कलाम, रतन टाटा, सुधा मूर्ति, ajeempremjee आदि कतई नहीं बन सकते। इनके यहाँ कब इस तरीके की फिजूल खर्ची से भरे जलसे आयोजित किए गए हैं। हाँ, अगर धीरू भाई होते तो एक बार जरूर सोचते। लक्ष्मी तो चंचला है, adhjal गगरी छलकत जाए। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। मैं आपको धन्यवाद देता हूं।